गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आज हम सीखने वाले हैं एक्सरसाइज 1.4। एक्सरसाइज 1.3 के अंदर हमने एक टाइप की थी, आज हम नेक्स्ट टाइप करने वाले हैं। नेक्स्ट टाइप हमारे पास क्या है, चलिए उसको देखते हैं। If the equation m d x plus n d y is equal to zero is not exact, ये क्या है, एग्जैक्ट नहीं है, and is of the form f of x y into y d x plus g of x y into x d y is equal to zero. इसका मतलब क्या है, ये हमारे पास कोई एक्स वाई का फंक्शन है, ठीक है, और बाहर हमारे पास कोई वाई कॉमन लिया हुआ है, ठीक है, and g of x y, g भी क्या है, एक्स वाई का फंक्शन है, और एक्स बाहर क्या है, कॉमन है या मल्टीप्लाई है, ठीक है। देन वन और m x minus n y is an integrating factor provided m x minus n y not is equal to zero. जो m x minus n y है वन ओवर, ये हमारा क्या हो जाएगा, Integrating factor. बिल्कुल पीछे क्वेश्चन की तरह है जो हमने एक्सरसाइज 1.3 के अंदर किया था, उसके अंदर क्या था, वन over m x plus n y था, ठीक है, लेकिन उसके अंदर जो इक्वेशन थी वो कैसे थी, होमोजीनियस थी, ठीक है, लेकिन यहाँ पे इक्वेशन होमोजीनियस नहीं है, यहाँ पे एक्स वाई कोई फंक्शन है और वाई बाहर क्या है, मल्टीप्लाई, ये एक्स वाई कोई फंक्शन है और एक्स बाहर क्या है, मल्टीप्लाई। चलिए इसको भी सोल्व करते हैं, क्वेश्चन देखते हैं एक्सरसाइज से। इसके भी हमारे पास कुछ थ्री टू फोर क्वेश्चंस दिए हुए हैं, कोई दो क्वेश्चन यहाँ से मैं करा देता हूँ, ठीक है, नेक्स्ट टू क्वेश्चंस जो बचेंगे वो आप करना, बिल्कुल इजी क्वेश्चंस हैं। चलिए देखते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट हमारे पास है one plus x y into y d x plus one minus x y into x d y is equal to zero. Equation मान लेते हैं इसको हम फर्स्ट, ठीक है। अब क्या करेंगे, compare, comparing equation one with m d x plus n d y is equal to zero. ये क्वेश्चन तो ऐसे हैं आपको साथ साथ याद हो जाएंगे, ठीक है, बिल्कुल अच्छे से अच्छे से समझ आएंगे कि टाइप क्या है, इस टाइप के अंदर क्या करना है, मेरे साथ साथ आप करते रहिए, ठीक है। तो m इज इक्वल टू हमारे पास क्या आएगा, one plus x y into y, n is equal to one minus x y into x, curly m over curly y, इसका क्या करेंगे हम, y के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव। तो क्या करो, डेरिवेटिव जो y है इसको अंदर मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो यहाँ पे y हो जाएगा और यहाँ पे y स्क्वायर। ऐसे जो x है इसको भी अंदर मल्टीप्लाई कर लेते हैं और यहाँ पे x स्क्वायर हो जाएगा हमारे पास, ठीक है। तो क्या आएगा, one plus two x y, और यहाँ से करते हैं करली n ओवर करली x, तो one minus two x y. Since Curly m over curly y not equal to curly n over curly x, therefore equation 1 is not exact. अब हमें पता है इक्वेशन एग्जैक्ट नहीं है तो उसका integrating factor क्या होगा। देखो equation 1 plus x y into y, 1 minus x y into x, ठीक है। तो इसके टाइप हमारे पास पता है, तो m x minus n y, तो हमारे पास यहाँ से क्या आएगा, देखो m हमारे पास क्या था, y प्लस एक्स वाई का स्क्वायर, इसकी मल्टीप्लाई किसके साथ करनी है हमें, x के साथ, तो यहाँ से करेंगे तो x y minus x square y square minus इसकी मल्टीप्लाई y के साथ, तो x y minus x square y square, तो यहाँ से x y minus x square y square minus x y plus x square y square, तो minus x square y square, ये कहीं कुछ एक्स वाई, ये भी x y cancel, minus x square y square plus x square y square, ये भी कैंसिल, कहीं मिस्टेक हो चुकी है, देखते हैं एक बार। 1 plus x y into y, 1 minus x y into x, m हमारे पास ये था वाई प्लस एक्स वाई का स्क्वायर, एन हमारे पास था x minus x square y, x square y, ठीक है। जो एम की मल्टीप्लाई करनी है वो करनी में एक्स के साथ, तो हमारे पास एक्स वाई देखो यहाँ प्लस है, देखा क्यों जीरो आ चुका था हमारे पास, जीरो तो हमें चाहिए नहीं, एक्स वाई और माइनस एक्स वाई ये टर्म कैंसिल, तो यहाँ से बचेगा हमारे पास two into x square y square, ठीक है। ये हमारे पास integrating factor क्या हुआ इसका, 1 over m x minus n y is equal to one two x square y square, ये हमारे पास क्या है इसका integrating factor. और हम integrating factor से क्या करते हैं, इक्वेशन को multiply, multiplying equation 1 with 1 over two x square y square, तो देयरफॉर क्या बनेगी हमारे पास, 1 plus x y over two x square y square into y d x plus 1 minus x y over two x square y square into x d y is equal to 0। ये हमारे पास है। अब देखो एक वाई से तो एक वाई कैंसिल, ठीक है, यहाँ पे क्या बचेगा 1 ओवर टू एक्स स्क्वायर वाई, जब इसके नीचे लेके आएंगे तो बचेगा यहाँ से एक वाई से तो वाई कैंसिल, एक एक्स से x cancel, one over two x d x plus यहाँ पर एक एक्स से एक एक्स कैंसिल, तो इसके नीचे लिखेंगे one over two x y square minus एक एक्स और एक एक्स ये कैंसिल हो जाएगा, एक वाई से एक वाई कैंसिल, तो minus one over two y d y is equal to zero. ठीक है, इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर सेकंड। इसके बाद क्या करोगे, इसको आप चेक कर लीजिए क्या इक्वेशन एग्जैक्ट है। Equation second is exact. क्यों है exact? Because curly m over curly y is equal to curly n over curly x. हमारे पास यहाँ से क्या आएगा, curly m over curly y, यहाँ से क्या आने वाला है देखो, इसका क्या करना है हमें वाई के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव, तो one over two x square तो एच टीज रहेगा। ठीक है, जो y है वन ओवर वाई का डेरिवेटिव क्या होता है, माइनस के, देखो y को ऊपर लेके गई तो माइनस के वन ओवर वाई स्क्वायर, ये हमारे पास इसका डेरिवेटिव आएगा, तो माइनस के two x square y square, इसका डेरिवेटिव करेंगे तो जीरो हो जाएगा हमारे पास। ठीक है, सेम हमारे पास यहाँ से करेंगे y के रिस्पेक्ट में, इसका x के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव सेम हमारे पास ये आने वाला है। ठीक है, तो इक्वेशन क्या हो चुकी है हमारे पास, एग्जैक्ट हो चुकी है। अब क्या करना है, इसका सॉल्यूशन फाइंड करना है। Hence the solution is y constant m dx plus terms in n not containing x dy is equal to c। ये हमारे पास क्या सॉल्यूशन है इसका। चलिए इसका सॉल्यूशन भी लिख लेते हैं एक बार, ये लिख देता हूँ y constant m dx, m की वैल्यू अब हमारे पास क्या है, ये वैल्यू जो इक्वेशन सेकंड के अंदर one over two x square y plus one over two x d x plus terms in N not containing x, इसके अंदर एक्स है इसको नहीं लेंगे, ये हमारे पास है, तो माइनस के one over two y d y is equal to c, ये हमारे पास आ चुका है। इसका हमें क्या करना है, इंटीग्रेशन।
चलिए इसका इंटीग्रेशन करते हैं। Y तो यहाँ पे कांस्टेंट है, वन ओवर टू वाई ये हमारे पास कांस्टेंट है, वन ओवर एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर का जो इंटीग्रेशन आएगा, एक्स स्क्वायर को हम लिख सकते हैं एक्स के पावर माइनस टू, और इसका इंटीग्रेशन क्या होता है plus one minus two plus one, that is minus one over x, minus one by x यही आएगा। देखो ये माइनस और इसको नीचे लेके आएंगे तो टर्म पॉजिटिव, तो यहाँ से हमारे पास किसका करें हम इंटीग्रेशन, एक्स का, तो माइनस वन बाई एक्स। ठीक है, इंटीग्रेशन आप कर सकते हो, बिल्कुल ईजी है, बच्चों वाला काम है ये। Plus one by two log x minus one by two log y is equal to c. अब देखो टू यहाँ से, टू यहाँ से, टू यहाँ से कॉमन निकाल दे या टू से कंप्लीट इक्वेशन को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या बन जाएगा, minus one over x y plus log x minus log y is equal to two c. Two c है, इसको आप नए कांस्टेंट का नाम दे सकते हो, दैट इज सी वन। ठीक है, ये आप सी भी लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि कांस्टेंट ही है। तो यहाँ से हमारे पास minus one over x y plus log x upon y is equal to c one. ये हमारा क्या आ गया इसका आंसर। ठीक है, अब करते हैं हम next question. Next question that is last question कर लेते हैं एक, जो बीच के दो क्वेश्चन है सेकंड एंड थर्ड, वे बिल्कुल इजी क्वेश्चन हैं, वे आप कर सकते हो। जो फोर्थ क्वेश्चन हमारे पास है x y sine x y plus cos x y into y d x plus x y sine x y minus cos x y into x d y is equal to zero. ये हमारे पास है। Comparing equation 1 with m dx plus n dy is equal to 0. तो यहाँ से m is equal to हमारे पास आएगा एक्स वाई, वाई के अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए x y square sine x y plus y cos x y N is equal to x square y sine x y minus x cos x y. ये हमारे पास आ चुका है। हमें क्या करना है, इसका पार्शियल डेरिवेटिव करली एम और करली वाई। इसका वाई के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव क्या आएगा हमारे पास, वाई के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव देखो क्या आने वाला है। अब देखो यहाँ पे x हमारे पास है, इस ये तो हमारे पास क्या है, कांस्टेंट है, ठीक है, लेकिन ये बच्चा y square and sine x y. अब इसके अंदर हम कैसे करेंगे बताओ, सोचो कैसे करेंगे डेरिवेटिव इसके अंदर। M is equal to x y square sine x y plus y cos x y और एन हमारे पास है x square y sine x y minus के x into cos x y. Curly m over curly y. X तो यहाँ पे कांस्टेंट है, इसके अंदर क्या लगाएंगे हम, वही प्रोडक्ट रूल लगाएंगे। तो वाई स्क्वायर का two y sine x y as it is plus y square as it is sine x y का cos x y into x y का हमारे पास क्या आएगा, एक्स तो कांस्टेंट है तो कांस्टेंट बाहर, प्लस इसका काम फिनिश, ये बचा हमारे पास, ठीक है। इसका करना वाई के रिस्पेक्ट में, तो वाई का वन हो गया, cos x y as it is plus y as it is cos x y का माइनस साइन एक्स वाई और एक्स वाई का इंटू एक्स। ये हमारे पास आ चुका है यहाँ पे। आप चाहो तो इसको थोड़ा सा अंदर मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो यहाँ से क्या आएगा two x y sine x y plus x square y square cos x y plus cos x y minus x y sine x y. तो two x y sine x y, x y sine x y, तो टू में से एक माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या बचेगा, ओनली एक ही बचेगा, ठीक है। ये हमारे पास आ चुका है करली एम और करली वाई। अब यहाँ से करेंगे करली एन और करली एक्स, तो यहाँ से हमारे पास सेम वाई तो कांस्टेंट है, एक्स का two x sine x y plus x square as it is cos x y और इंटू एक्स वाई का एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करें हम तो वाई माइनस यहाँ पे x का one cos x y as it is, फिर minus x as it is cos x y का minus sine x y into y. तो यहाँ से हमारे पास two x y sine x y plus y square x square cos x y minus cos x y plus x y sine x y. तो यहाँ से हमारे पास टू और एक ये three x y sine x y plus x square y square cos x y minus cos x y. तो देखो हमारे पास यहाँ से x y sine x y, यहाँ पे क्या three x y sine x y, तो यहीं से क्या हो गया इसका डिफरेंस क्रिएट हो गया। तो ये क्या है इक्वल नहीं है। करली एम और करली वाई, करली एन और curly x not equal, therefore equation one is not exact. Equation one क्या है हमारे पास एग्जैक्ट नहीं है, ठीक है। इक्वेशन में एग्जैक्ट नहीं है तो क्या निकालेंगे इसका integrating factor m x minus n y. Now m x minus n y, m हमारे पास ही है, इसको क्या करो एक्स के साथ मल्टीप्लाई, तो यहाँ से क्या आएगा x square y square sine है तो साइन एक्स वाई प्लस इसकी एक्स के साथ मल्टीप्लाई तो x y cos x y, then minus करना है तो माइनस ब्रैकेट के अंदर इसको क्या करो एन को वाई के साथ मल्टीप्लाई, तो यहाँ से x square y square sine x y minus y के साथ मल्टीप्लाई है तो x y cos x y. ध्यान रखना मल्टीप्लाई एंगल में नहीं करनी है, मल्टीप्लाई बाहर करनी है, ठीक है, जो फंक्शन है उसके कोफिशिएंट के साथ। तो यहाँ से हमारे पास x square y square sine x y plus x y cos x y minus अंदर ब्रैकेट ओपन करेंगे तो माइनस माइनस ही हो जाएगा हमारे पास प्लस। तो यहाँ से हमारे पास x square y square sine x y, x square y square sine x y, ये टर्म तो कैंसिल हो चुकी है हमारे पास, ठीक है। X y cos x y, x y cos x y, that is two x y cos x y. तो Integrating factor हमारे पास क्या आएगा, one over m x minus n y is equal to one over two x y into cos x y. ये हमारे पास क्या है इसका Integrating factor. अब Integrating factor आ चुका है, इसकी क्या करेंगे हम मल्टीप्लाई करेंगे इक्वेशन वन के साथ, देन इक्वेशन क्या हो जाएगी एग्जैक्ट हो जाएगी। उसके बाद हम उसका क्या करेंगे सॉल्यूशन फाइंड, और फिर हमारा क्वेश्चन फिनिश।
राजी है हम उसी में जिसमें तेरी रजा है, दोनों जहां के मालिक तेरा ही आसरा है। चलिए करते हैं multiply. Equation 1 with 1 over two x y cos x y. तो यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, x y sine x y plus cos x y into y d x over two x y cos x y plus x y sine x y minus cos x y into x d y over two x y cos x y is equal to zero. ये हमारे पास हो चुका है। इसको क्या करेंगे हम, सेपरेट करेंगे, इसको इसके नीचे लिखेंगे, इसके नीचे भी। तो यहाँ पे लिखेंगे तो एक्स वाई से एक्स वाई कैंसिल, तो क्या बचेगा one by two tan x y, क्योंकि साइन बाई कोस क्या होता है, टेन होता है, प्लस यहाँ से हमारे पास वन ओवर टू वाई से वाई कैंसिल, एक्स कोस से cos cancel, d x plus x y से x y cancel, sine by ये क्या बनेगा टेन एक्स वाई। ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास x x cancel minus one over two x x cancel, one over two y cos x y से cos x y cancel, d y is equal to zero. Equation number second. ठीक है, इक्वेशन सेकेंड इज एग्जैक्ट। क्यों है एग्जैक्ट? बिकॉज लगा के आप इसको सोल्व करके दिखा सकते हो। ठीक है, क्योंकि यहाँ से डेरिवेटिव करोगे, because curly m over curly y is equal to curly n over curly x, ये हमारे पास है। ठीक है, इसलिए क्या ये इक्वेशन एग्जैक्ट हो चुकी है। Hence the solution is y constant m d x plus terms in n not containing x dy is equal to c। ये हमारे पास क्या इसका सॉल्यूशन फाइंड करना है। तो y कांस्टेंट, m की वैल्यू हमारे पास आई है this one by two tan x y plus one by two x d x terms in N not containing x, तो ये तो नहीं होगी, ये बचेगी हमारे पास minus one over two y d y is equal to c. अब क्या करना है इसका, हमें इंटीग्रेशन करना है और हमारा काम फिनिश। इंटीग्रेशन करना आपको आता होगा, ठीक है। देखो y तो यहाँ पे कांस्टेंट है, तो one by two tan x y का इंटीग्रेशन क्या होता है, secant log of secant x y, ठीक है। जो एक्स वाई है इसका इंटीग्रेशन हमारे पास क्या आएगा, एक्स के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो यहाँ पे आएगा हमारे पास y plus one by two log of x minus one by two log of y is equal to, इसको भी लिख देते हैं हम log c, ठीक है, क्योंकि ये हमारे पास log के अंदर टर्म है तो इसको लिख सकते हैं हम log c, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ से हमारे पास देखो इसको हम सिंप्लीफाई कैसे करेंगे। जो m की वैल्यू आई थी हमारे पास वो हमने क्या निकाली थी, hence the solution is this. ये हमारे पास m की वैल्यू है one by two tan x y plus के one upon two x. Integrating factor हमारे पास आया था इसका, एक minute, two x y cos x y, x y से हमारे पास एक्स वाई कैंसिल हो चुका था, ठीक है। यहाँ से बचा था टू कोस एक्स वाई और ऊपर हमारे पास क्या था साथ में वाई भी था इंटू वाई, ठीक है। देखो जो बाहर वाई था वो भी तो हमारे पास आएगा, two x y cos x y ये हमारे पास आ गया था, यहाँ पे वाई भी था हमारे पास, ठीक है। अब देखो इस वाई से ये y cancel, one by two, one by two, one by two. आप चाहो तो इसको क्या निकाल सकते हो, कॉमन निकाल सकते हो, या वहाँ पे इसको लिख सकते हैं log secant x y plus log x minus log y is equal to log c, और यहाँ पे आ गया टू। इस टू को आप यहाँ पे लिख सकते हैं सी स्क्वेयर, ठीक है। तो यहाँ से secant x y log secant x y Log x plus log y तो क्या होता है, आप इसको इस टाइप से लिख सकते हो। चलिए इसको जो सिकेंट एक्स वाई है, एक्स को यहाँ पर लिख देते हैं इंटू सिकेंट एक्स वाई, जो ये टर्म है इसको इस साइड लेके आते हैं, तो log ऑफ क्या बनेगा हमारे पास, सी स्क्वायर इंटू वाई। अब दोनों साइड क्या लेंगे हम, एंटी लॉग। क्या किया हमने, just log m plus log n का फॉर्मूला अप्लाई किया, जहाँ पे क्या होता है log m plus log n is equal to log m x log m n, तो log m into n. Same यहाँ पे इसको इस साइड लेके गए हैं तो log c square plus log y, तो क्या हो जाएगा log, log c square y। दोनों साइड एंटी लॉग लेंगे तो यहाँ से क्या बचेगा हमारे पास, x into secant x y c square y. ये हमारे पास इसका क्या आ जाएगा आंसर। आप चाहो तो जो सी स्क्वायर है इसको एक अनदर कांस्टेंट के भी दे सकते हो, या सी वन भी दे सकते हो, या आप वापिस से सी भी दे सकते हो। आप इसको इस टाइप से लिख सकते हो secant x y c one into y. ये हमारा क्या है इसका आंसर। चलिए एक बार इसका आंसर देख देते हैं, कोस की फॉर्म में या सेकेंट की फॉर्म में आंसर इसका, x into secant x y is equal to c y. ठीक है, ये हमारे पास क्या है इसका आंसर आ चुका है। यहाँ पे हमारी एक्सरसाइज 1.4 फिनिश होती है। नेक्स्ट एक्सरसाइज करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you for watching.